Savi और तापसी जाने वाली हैं पुलिस स्टेशन, करने वाली हैं जिगर को एक्सपोज। जी हाँ दोस्तों, सीरियल ghum hai kisikey pyaar mein एक अपकमिंग ट्रैक होने वाला है बहुत धमाकेदार, जहां आप देखेंगे कि अब Savi को तापसी सारा सच बताते हुए नजर आने वाली है। तापसी उसे बता देगी कि जिगर ने उसे मोलेस्ट किया था। जिगर से वो बहुत पहले ही मिल चुकी है, दोनों कनाडा में एक दूसरे के साथ थे। जी हाँ, ये सब जानने के बाद उड़ने वाले हैं Savi के होश और यहाँ शो में होने वाला है कुछ ऐसा कि एक तरफ रजत Kiyaan का ख्याल रख रहा है Ashika के घर पर, तो दूसरी तरफ बहुत ही ज्यादा परेशान है Savi। Savi को कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि वो इन सब को लेकर किससे बात करे और ऐसे में Savi करेगी अपने पति रजत को कॉल, लेकिन वो रजत को फोन पर कुछ भी नहीं बताएगी। वहीं इसी के साथ आप देखेंगे कि अब Savi अगली सुबह जब उठेगी तो सभी खाने की टेबल पर होंगे, लेकिन ऐसे में तारा बहुत ही बदतमीजी से बात करते हुए नजर आने वाली है। जी हाँ, वही तारा जो अभी तक Savi के साथ इतनी अच्छी थी, इतने अच्छे से रहती थी, वही अब अपने पति यानी कि जिगर को सपोर्ट कर रही है। लेकिन यहाँ पर अब Savi को सारा सच पता चलने वाला है जिगर का। होगा कुछ ऐसा कि अब Savi जाने वाली है अपने स्कूल और यहाँ पर उसकी बहन उससे मिलने के लिए आने वाली है और ऐसे में वो उससे पूछेगी कि Savi को क्या हुआ है और तब Savi उसे ये कहेगी कि उसकी एक दोस्त है और उसकी दोस्त के साथ कुछ ऐसा हुआ है कि उनके घर में उनका कोई दामाद रहता है और वो उसके साथ छेड़खानी कर रहा है, गलत हरकतें कर रहा है, तो उसे क्या करना चाहिए। ऐसे में Savi की बहन उसे कहने वाली है कि आपको अपनी दोस्त को हिम्मत देनी चाहिए कि उसे नहीं डरना चाहिए। लेकिन यहाँ पर कहानी में आने वाला है ट्विस्ट, क्योंकि तापसी ये सारी बातें सुन लेगी। जी हाँ दोस्तों, तापसी जो Savi के स्कूल में ही है, तापसी तभी आएगी Savi के सामने और कहेगी कि मुझे पता है कि आप ये बातें अपनी दोस्त के लिए नहीं बल्कि अपने लिए ही कह रही थी। Savi उसकी बातें सुनकर बहुत ही ज्यादा हैरान होने वाली है और यहाँ आप देखेंगे कि Savi उससे कहेगी कि तुम ये क्या बात कर रही हो और तब तापसी उसे सारा सच बताने वाली है कि किस तरह से जिगर ने उसके साथ भी यही सब हरकतें की थी। और इसी के साथ आप देखेंगे कि अब तापसी Savi को कहेगी कि मैं आपका साथ दूंगी, मैं पुलिस स्टेशन जाकर जिगर के खिलाफ गवाही दूंगी और मैं आपको इंसाफ दिलाऊंगी। वेल, यहाँ पर तापसी और Savi दोनों ही एक साथ मिलकर जाने वाली हैं पुलिस स्टेशन और यहाँ पर वो जिगर के खिलाफ कंप्लेंट फाइल करते हुए नजर आएंगी। लेकिन यहाँ भी कहानी में ट्विस्ट देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि जिगर तापसी और Savi को एक दूसरे के साथ देख लेगा और ऐसे में जिगर तापसी को फिर से ब्लैकमेल करते हुए नजर आएगा, जहां पर तापसी अपने बयान से मुकर जाएगी और इस पूरे ही केस में फिर से फंस जाएगी Savi। जी हाँ दोस्तों, Savi पर ही ये वाला केस लगने वाला है कि वो कर रही है किसी को मोलेस्ट। अब देखना मजेदार होगा कि जब रजत को इन सब के बारे में पता चलेगा तो क्या होगा रजत का रिएक्शन। वेल, आपको क्या लगता है, क्या रजत के सामने सच्चाई आनी चाहिए और क्या तापसी वाकई नहीं देगी Savi का साथ? क्या कहना है आपका, आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।